नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है अभिनिंदन है में केमपस की कट ओफ जारी हुई जैसा कि मैंने पहले बोला था कि 24 तारीक को कट ओफ आएगी और कट ओफ आ गई कॉलेज का कट ओफ है वह आपको पहले ही सुझित कर दिया गया था कि केमपस की पहले राउंड की काउंसलिंग खतम होने के बाद कॉलेज वाले कट ओफ जारी करेंगे यानि कि उनको लिष्ट दी जाएगी तो अभी पहला राउंड खतम होने में लगभग एक से दो तारीक ह इसके बाद जब ये तारीक हो जाएगी तब कॉलेज को लिस्ट दी जाएगी तो कॉलेज की बी कट ओफ अपना आना नम स्थार्ट हो यानि एक हाथ हपत द्स दिन मालएजिये कॉलेज अपना कट ऑफ जारी करेगा बहुत सारे कॉलेज अपनने अदमिसिं शुरू कर दी ह जो भी गल्स कॉलेज हैं, आर्टीय में मारी कन्या और एसस कन्या, फॉर्म वहाँ पे मिल रहा है लड़िकों के लिए, लेकिन और भी कॉलेज अभी सांत हैं, तो आपको परिसान नहीं होना है, जब कोई सूचना आएगी, तो मैं आपको सूचित करूँगा, लेकिन जिसके लिए जरूरी है कि जाके फॉर्म ले लीजिए, सारी चीज़ें कर दीजिए, वह मैं आपको यहां से बता रहा हूँ, कॉलेज में सबका एडमिसन होगा, आप एक बाद जान लीजिया, सारे विद्यार्थियों का एडमिसन होना है, BA, BSC, Bcom में, कहीं भी आप बचे नहीं रहेंगे, बहुत कमी संख्या ऐसी रहेगी, जो एडमिसन नहीं ले पाएगी, बागी IPS कोर्से सिफ मेंन कैंपस में है, कॉलेज में नहीं है, तो उसके लिए परिसान मत होई है, तो अभी तक की सबसे बड़ी अपडेट यह है, कि अफिलेटेट कॉलेज का कॉट ओफ जो है, मेंन कैंपस की कॉट ओफ के, एक हपते या दस दिन बाद आएगा, यानि पहले राउंड की काउंसिरिंग जब खतम हो जाएगी, या दूसरे राउंड की भी काउंसिरिंग जब खतम हो जाएगी, तभी कॉलेज अपना प्रवेश से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि पिछली बार एक बहुत बड़ी संख्या में, कॉलेज की विद्यार्थियों का अडमिशन केंपस में हो गया था, तो विद्यार्थियों केंपस में आके अपना दाखिला ले ले लिए थी, कॉलेज से अडमिशन कैंसिल करवा के, तो बहुत सारी सीटे काली रह गई थी, तो यह सूचना है, यह जानकारी है, कि अफिलेट कॉलेज का जो कॉट आफ आएगा, वो मेंड कैंपस के, यह दस दिन बाद, या दूसरी राउंड की काउंसिलिंग के खतम होने के बाद आएगा, लेकिन जैसे कोई अपडेट आती है, तो मैं आपको यहां से सूचित करूँगा, आप जुड़े रहिए, हमारे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, इलहाबाद उनुर्श्टि लाइप के साथ, और हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करिए, बहुत-बहुत धन्यवाद, बहुत-बहुत अभाद, थैंक्यू,